Welcome to my channel. शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे पोएम जिसका नाम है Shadwell और ये लिखी गई है John Dryden के द्वारा। इनका जो जन्म है वो 9 अगस्त 1631 में यूनाइटेड किंगडम के एडविंकल में हुआ था और डेथ 12 मई 1700 यूनाइटेड किंगडम के लंदन में हुई। John Dryden एक English poet, literary critic, translator और प्लेराइट रहे और इनको अपॉइंट किया गया, नियुक्त किया गया इंग्लैंड के फर्स्ट पोइट लॉरेट के रूप में 1668 में। पोइट लॉरेट एक पद होता है जो इन्हें 1668 में प्राप्त हुआ और ये जो पोएम है वो पब्लिश ईयर है उसका 1682। मैकफ्लैक्नो एक पोएम है जिसमें ये जो मैकफ्लैक्नो है वो राजा का नाम है और ये जो पोएम है वो verse mock heroic satire poem है जो कि लिखी गई है John Dryden के द्वारा। वर्स का मतलब है काव्य में लिखी गई है और सैटायर का मतलब होता है एक प्रकार का व्यंग्य या फिर मजाक उड़ाते हुए। मैकफ्लैक्नो जो पोएम है उसी से ये Shadwell एक्सट्रैक्ट मतलब निकाली गई है। ये John Dryden का थॉमस Shadwell पर एक डायरेक्ट अटैक है जो कि एक दूसरे प्रोमिनेंट पोइट, प्रसिद्ध कवि रहे थे उस टाइम के। मैकफ्लैक्नो को हम एक सीरीज कह सकते हैं जो कि आउटकम निकल कर आती है किस रूप में, डिसएग्रीमेंट के रूप में थॉमस Shadwell और ड्राइडन के बीच में। वॉल्टर स्कॉट ने John Dryden को थर्ड ग्रेट इंग्लिश पोइट कहा है शेक्सपियर और मिल्टन के बाद में। अब देखते हैं पोएम का line by line explanation. All human things are subject to decay and when fate summons monarch must obey. यहाँ पर कहा जा रहा है जो भी मानवीय चीज़ें हैं, ह्यूमन थिंग्स हैं, वो नष्ट होने के लिए, डिके होने के लिए ही बनी हैं और जब भाग्य बुलाता है, फेट समन्स, तब बड़े-बड़े राजाओं को भी आज्ञा का पालन करना पड़ता है। This Flecknoe found who like Augustus young was called to empire and governed long. Flecknoe जो राजा हुआ जो कि स्टूपिडिटी और नॉनसेंस से भरा हुआ था, उसने भी इस हार्ड फैक्ट को रियलाइज़ किया। जैसे अगस्टस जो था फर्स्ट रोमन एम्परर थे, वो छोटी उम्र में ही राजा बन गए थे और उन्होंने लंबे समय तक राज्य किया। और इसी तरीके से जो फ्लैक्नो है वो मूर्खता के राजा बने छोटी उम्र में और उन्होंने भी लंबे समय तक राज किया। Prose and verse was owned without dispute through all the realms of nonsense absolute. Flecknoe को प्रोज में भी और वर्स में भी माना जाता था बिना किसी डिस्प्यूट मतलब विवाद के, सारे नॉनसेंस के क्षेत्र में या साम्राज्य में मूर्ख माना जाता था। रियलम्स का मतलब होता है साम्राज्य। This aged prince now flourishing in peace and blessed with issue of large increase. यह जो राजा है वो अब बूढ़ा हो चुका है और बिल्कुल शांति से फ्लोरिश मतलब फल फूल रहा है, बढ़ रहा है शांति की तरह और ब्लेस्ड है भगवान की तरफ से क्योंकि उसके कई पुत्र हैं।
Worn out with business did at length debate to settle the succession of the state. Worn out का मतलब होता है घिस जाना या थक जाना, सक्सेशन का मतलब होता है उत्तराधिकारी। अब वह इन कार्यों से थक चुका है, मूर्खतापूर्ण वाली बातें लिखी और डिबेट की, बहस की खुद से आदि जो भी कार्य किए इसने, उन चीज़ों से ये थक चुका है और अब ये सेटल करना चाहता है अपने साम्राज्य को और अपने साम्राज्य के लिए एक सक्सेशन उत्तराधिकारी चुनना चाहता है। And pondering which of all his son was fit to reign and wage immortal war with wit. और पॉन्डरिंग मतलब चिंतन करते हुए सोचता है कि मेरा कौन सा पुत्र फिट होगा इस साम्राज्य के लिए जो कि इमॉर्टल वार अनंत युद्ध को बुद्धिमत्ता से छेड़ सके और महान राजा बन सके, वो ये सोचता है। Cried this resolved for nature pleads that he should only rule who most resembles me. Resolve का मतलब होता है फैसला लिया या फिर संकल्प लिया, प्लीड्स का मतलब होता है निवेदन, रिसेंबल्स का मतलब होता है समरूप या फिर एक जैसा। अभी राजा एकदम से चिल्लाता है और बोलता है कि फैसला हो गया, नेचर जो है वो ये प्लीड या निवेदन करती है कि जो मेरे जैसा दिखता है वो इंसान ही शासन करेगा या उसे ही शासन करना चाहिए। Shadwell alone my perfect image bears, mature in dullness from his tender years. अब वो बोलता है कि Shadwell अकेला मेरा पुत्र है जो मेरी परफेक्ट इमेज को बनाए हुए है और मैच्योर है डलनेस और मूर्खता में छोटी उम्र से ही। Shadwell alone of all my son is he who stand confirmed in full stupidity. मेरे सारे पुत्रों में से Shadwell एक अकेला ऐसा है जो कंफर्म्ड बिल्कुल पक्का मूर्खता से भरा हुआ है या फिर स्टूपिड है। The rest to some faint meaning make pretence, but Shadwell never deviates into sense. Pretence का मतलब होता है दिखावा और डेविएट का मतलब होता है विचलित। फ्लैक्नो बोलता है मेरे जो बाकी पुत्र हैं उनको थोड़ा बहुत बातें समझ में आ जाती हैं किसी दिखावे या बहाने से, लेकिन Shadwell जो है वो गलती से भी सेंस की बातें नहीं करता, उसकी जो बातें होती है वो नॉनसेंस से भरी होती है। Some beams of wit on other souls may fall, strike through and make a lucid interval. Lucid का मतलब होता है स्पष्ट और इंटरवल का मतलब होता है अंतराल, स्ट्राइक का मतलब होता है प्रहार। फ्लैक्नो बोलता है कभी-कभी बुद्धिमत्ता की जो किरणें हैं, बीम्स हैं, वो मेरे दूसरे पुत्रों पर पड़ जाती है और थोड़ी देर के लिए बातें उनके दिमाग में आती हैं, वो थोड़ी देर के लिए होश में आते हैं और स्पष्ट बातें करने लगते हैं। But Shadwell's genuine night admits no ray, his rising fogs prevail upon the day. Prevail का मतलब होता है प्रबल, लेकिन Shadwell जो है उसके दिमाग में वो अंधेरा है कि कोई अच्छी बात या कोई किरण उसके दिमाग में प्रवेश ही नहीं करती। दिन की बात करें तो दिन में भी उसके दिमाग में फॉग या धुंध प्रिवेल प्रबल रूप से रहती है, कोई बुद्धिमत्ता की बात उसके दिमाग में नहीं घुस सकती, ऐसा पोइट का विचार है। Besides his goodly fabric fills the eye and seems designed for thoughtless majesty. Majesty का मतलब होता है वैभव या फेम। उसका जो भारी भरकम शरीर है उसको देखकर आंख के अंदर रोशनी प्रवेश कर जाती है और ऐसा लगता है कुछ नहीं दिखाई देता, उसकी जो फैटी बॉडी है वही आकर्षित करती है बस।
और ऐसा लगता है उसके शरीर को डिज़ाइन किया गया है। थॉटलेस मैजेस्टी मतलब शानदार तरीके से प्रस्तुत किया गया है, जो बकवास तरीके से ही अपने साम्राज्य पर शासन करेगा। Thoughtless as monarch oaks that shade the plain and spread in solemn state supinely reign. यहाँ पर एक ट्री का नेम है। सोलेमन का मतलब होता है गंभीर और सुपाइनली का मतलब होता है आलस्य के साथ। यहाँ Shadwell को ओक ट्री से कंपेयर किया गया है जो अलाइव तो 300 ईयर्स रहता है पर केवल शेड या छाया देता है। ऐसी ही छवि Shadwell की है जो कि बोझ है और सोलेमन मतलब गंभीरता और सुपाइनली आलस्य के साथ फैला हुआ है। Heywood and Shirley were but types of thee, thou last great prophet of tautology. Poet कहता है हेवुड और शिरली जो पोइट थे वो भी तुम्हारी तरह थे, लेकिन आप जो हो टॉटोलॉजी जो होती है अलग-अलग बोलने की कला, उसके आखिरी प्रॉफिट या पैगंबर हो। इस तरीके से ये पोएम ख़त्म होती है और इसमें ड्राइडन ने पुअर ओपिनियन रखी है दोनों के लिए, प्लैक्नो के लिए भी और Shadwell के लिए भी। वीडियो कंप्लीट होता है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, Subscribe कर सकते हैं चैनल को। Thanks for watching my video.